कुंतल कृष्णा जी, आप देखिए, चाहे jdu आपके साथ अपनी मर्जी से क्यों ना आए, हालाँकि आप अभी भी कहेंगे कि संभावनाएँ हैं, अभी तो ये तो भविष्य की बात है, लेकिन bihar की पिक्चर साफ साफ क्लियर नजर आ रही है, कम से कम दिल्ली से तो साफ दिख रही है कि bihar में क्या होने जा रहा है। अब देखिए, आपके जो विपक्षी हैं, जो अभी इंडिया अलायंस में बचे हुए साथी हैं, इसमें भी आप ही में दोष निकाल रहे हैं कि सब आप ही का किया धरा है, आप सरकारों को चलने नहीं देना चाहते।
भाई दिल्ली से यहाँ की परिस्थिति ज्यादा साफ दिख रही होगी। पटना में तो स्थिति ये है कि अभी महागठबंधन की सरकार है और जिस वक्त हम और आप इस बात पे चर्चा कर रहे हैं उस वक्त भी एक पूर्व विधायक को गोली मार दी गई है पटना से सटे वैशाली जिले में। महागठबंधन की सरकार का मतलब है bihar में जंगल राज, और भारतीय जनता पार्टी अपने किसी अपना हम अपने पथ से डिविएट हुए हैं और नहीं हमने अपना गोल छोड़ा है। हम तो निश्चित अपना लक्ष्य लेके चल रहे हैं कि bihar में जंगल राज की वापसी, bihar में सुशासन की व्यवस्था और bihar को विकसित राज्य बनाने की व्यवस्था।
हम्म।
अब इस कारवां में हमारा कारवां तो चल रहा है, अब कौन छोड़ के जाता है कौन वापस आता है इसकी चिंता हमें नहीं है। मैंने आपको शुरू में कहा है, कोई भी व्यक्ति या कोई भी दल जो भारतीय जनता पार्टी में अपनी आस्था रखेगा, माननीय नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में अपनी आस्था रखेगा, भारतीय जनता पार्टी के सिद्धांत में आस्था रखेगा।
अब कुंतल जी, जो बात आप कर रहे हैं कुछ वैसी बात मंजीत जी भी कर रहे हैं।
जी
मंजीत जी कह रहे हैं nitish kumar एक ऐसा चेहरा है जिनके बिना bihar को जीतना बड़ा असंभव सा है। उधर आप अपनी गारंटियों की बात करते हैं, तो पहले तय कर लीजिए कौन किसकी मजबूरी है, कौन किसके लिए जरूरी है।
हम तो
कुंतल जी,
मैं देखिए, हमने अपना न लक्ष्य कभी छोड़ा है और न कभी अपना रास्ता कभी छोड़ा है। हम हमने तो आपने पूछा था बार बार कि आप महबूबा बदल रहे हैं, हमारी तो महबूबा bihar का डेवलपमेंट है, हमारा गोल है bihar का डेवलपमेंट।
आर्य धर्मेंद्र जी,
हम तो अपने रास्ते पे चले जा रहे हैं, पिछले दो दशक से हम अपने रास्ते पे चले जा रहे हैं। हमने तो न किसी को जाने को कहा न किसी को आने को कहा। अगर कोई जा रहा है तो अपनी मर्जी से जा रहा है, कोई आने वाला है। भाई bihar में अगर कोई राजनीतिक उथल-पुथल हो रही है, bihar में आज जंगल राज चल रहा है, हमारी प्राथमिकता है इस जंगल राज को समाप्त करना।
हम्म, मान तो रहे ना उथल पुथल हो रही है।
bihar में अगर कोई राजनीतिक उथल-पुथल हो रही है,
अभी तक तो आप कह रहे थे, अभी तक तो आप कह रहे थे कि दिल्ली से ज्यादा स्पष्ट नजर आ रहा होगा कि नहीं आ रहा होगा, इस पर आपको संशय था, लेकिन मान लिया ना आपने भी कि उथल पुथल तो हो रही है। आप माने ना माने, आपकी जो बैठक चल रही है उसमें आप ही के सांसद साहब कह रहे हैं कि हाँ भाई nitish kumar तो आ रहे हैं, हम स्वागत के लिए भी तैयार हैं।
भाई
अब बताइए किस पर यकीन करें?
देखिए, देखिए, मैं तो आपके समक्ष भारतीय जनता पार्टी के अधिकृत प्रवक्ता की तरह बात कर रहा हूं। हमारे कोई माननीय नेता, उन्होंने अपने कोई व्यक्तिगत उद्गार अगर जाहिर किए हैं तो उस पर मुझे कोई टिप्पणी नहीं करनी है।
अरे Kuntal Krishna ji, BJP core committee की बैठक चल रही है, सांसद हैं छेदी पासवान, सांसद हैं छेदी पासवान, कुंतल कृष्णा जी, अब कैसी बात कर रहे हैं आप?
दो हज़ार, 2024 के लोकसभा के चुनावों की तैयारी में चल रही है।
आप तो अनुशासित पार्टी है ना।
2024 2024 के
अच्छा रुकिए, आप तो अनुशासित पार्टी है, आपके यहाँ तो कोई नेता ऐसे ही बयान नहीं दे देता है। अब काहे डिनाई कर रहे हैं, पिक्चर सबके सामने है।
मैं मैं नहीं, मैं देखिए, मैं तो मैं कुछ दिन आई नहीं कर रहा हूं, मैं सिर्फ इतना कह रहा हूं कि bihar पे हमारी और हमारे केंद्रीय नेतृत्व की नजर है, पर हमारी प्राथमिकता bihar है, हमारी प्राथमिकता bihar का विकास है, हमारी प्राथमिकता bihar में सुशासन को स्थापित करना है और इसके लिए हम चाहते हैं, भारतीय जनता पार्टी चाहती है कि भारतीय जनता पार्टी की सरकार बने।
हम्म हम्म हम्म। अब देखिए, सुशासन से मुझे याद आ गया, जो सुशासन बाबू आज आपको अच्छे लग रहे हैं, उन्हीं की कुशासन की कहानी सुना रहे थे आप बीते दिनों, आज उनका नाम लेने से भी बच रहे हैं।
भाई हमारा तो मानना है, हमारा तो मानना है, हमारा मानना है कि bihar में सुशासन की व्यवस्था तभी स्थापित होगी जब भारतीय जनता पार्टी के नेतृत्व वाली सरकार बनेगी।
हम्म। अच्छा, मुख्यमंत्री nitish kumar ही रहे, अरे चाहे मुख्यमंत्री nitish kumar ही रहे, बस आपका साथ होना चाहिए।
bihar में विकास तभी संभव होगा। नहीं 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 नहीं, भारतीय जनता पार्टी के नेतृत्व की सरकार, भारतीय जनता पार्टी का मुख्यमंत्री, हमारी माने तो सुशासन और विकास दोनों तभी संभव होगा।